दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि भारत से एक दिन पहले पाकिस्तान स्वतंत्रता दिवस क्यों मनाता है? इसके पीछे मुख्य कारण क्या था? अगर नहीं जानते हैं तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, 15 अगस्त 1947 को भारत को ब्रिटिश राज से दो अलग-अलग राष्ट्रों भारत और पाकिस्तान की कीमत पर अपनी स्वतंत्रता मिली। दोनों देशों ने एक साथ स्वतंत्रता प्राप्त की, लेकिन पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को यानी भारत से एक दिन पहले अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है और भारत 15 अगस्त 1947 को इस उत्सव को मनाता है। इसके पीछे क्या कारण है, आइए जानते हैं। दोस्तों, 15 अगस्त 1947 को भारत को ब्रिटिश राज से दो अलग-अलग राष्ट्रों भारत और पाकिस्तान की कीमत पर अपनी स्वतंत्रता मिली। दोनों देशों ने एक साथ अपनी स्वतंत्रता प्राप्त की, लेकिन पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को भारत से ठीक एक दिन पहले अपनी स्वतंत्रता दिवस एक मुस्लिम प्रमुख राष्ट्र के रूप में मनाया, जबकि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र के रूप में उभरा। मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान के संस्थापक के रूप में उभरे थे। भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने भारतीय स्वतंत्रता कानून लागू होने के बाद सारी शक्ति भारत को लौटा दी। भारत को आज़ादी पाकिस्तान के निर्माण पर मिली और ये दोनों समकालीन कार्यक्रम माने जाते हैं। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 के अनुसार 15 अगस्त 1947 से भारत और पाकिस्तान दो स्वतंत्र देश बन गए थे। चलिए जानते हैं कि पाकिस्तान अपना स्वतंत्रता दिवस भारत के ठीक एक दिन पहले क्यों मनाता है। नंबर वन, पाकिस्तान भारत से एक दिन पहले स्वतंत्रता दिवस मनाता है क्योंकि लॉर्ड माउंटबेटन ने 14 अगस्त 1947 को अपनी शक्तियां पाकिस्तान को ट्रांसफर कर दी थी, ताकि पाकिस्तान अधिकारी 15 अगस्त 1947 को नई दिल्ली में भारत के पहले स्वतंत्रता दिवस में शामिल हो सके। नंबर सेकंड, 14 अगस्त 1947 को रमज़ान का 27वां दिन भी था, जिसे इस्लामिक कैलेंडर के अनुसार पाक दिन माना जाता है। ये एक और कारण है कि पाकिस्तान 14 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। नंबर थर्ड, पाकिस्तान का गठन स्वतंत्र भारत से हुआ था, न कि ब्रिटिश भारत से, और भारत ने 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्रता प्राप्त की थी। नंबर फोर, कुछ लोग ये भी तर्क देते हैं कि भारत का समय पाकिस्तान से 30 मिनट आगे है, यानी आधा घंटा पहले। भारत ने अपनी स्वतंत्रता 15 अगस्त 1947 को ठीक 12 बजे प्राप्त की थी। इस प्रकार जब पाकिस्तान को अपनी स्वतंत्रता मिली, उस समय पाकिस्तान में रात के ग्यारह बज के तीस मिनट समय हो रहा था। इस प्रकार पाकिस्तान भारत के स्वतंत्रता से एक दिन पहले 14 अगस्त 1947 को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है। दोस्तों, साल 1971 में पूर्वी पाकिस्तान वर्तमान बांग्लादेश के रूप में स्वतंत्र हो गया, जबकि पश्चिम पाकिस्तान अब वर्तमान पाकिस्तान है।
दोस्तों, अब जानते हैं भारत पाकिस्तान के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें। विभाजन के बाद भारत डोमिनियल को भारत गणराज्य के रूप में जाना जाता है और पाकिस्तान डोमिनियल को इस्लामी गणतंत्र पाकिस्तान के रूप में जाना जाता है। ये विभाजन लाखों लोगों के जीवन की कीमत पर बड़े पैमाने पर हिंसा का गवाह बनकर लगभग 10 से 12 मिलियन लोगों को धार्मिक रेखाओं से विस्थापित करता है। मोहम्मद अली जिन्ना मुस्लिम बहुल देश पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बने, जबकि पंडित जवाहरलाल नेहरू एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र भारत के पहले प्रधानमंत्री बने। दोस्तों, अब जानते हैं माउंटबेटन योजना के कुछ मुख्य बिंदुओं के बारे में। दोस्तों, भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के आधार पर दो नए प्रभुत्वों के बीच ब्रिटिश भारत को विभाजित करने के लिए 3 जून की योजना या माउंटबेटन योजना लेकर आए थे और वो महत्वपूर्ण तथ्य थे। नंबर वन, पंजाब और बंगाल की विधानमंडलों में सिख, हिंदू और मुस्लिम मिलाकर विभाजन के लिए मतदान करेंगे। यदि कोई समूह साधारण बहुमत विभाजन चाहता है तो ये प्रांत भी विभाजित हो जाएंगे। नंबर सेकंड, सिंध और बलूचिस्तान के मामले में संबद्ध प्रांतीय विधानमंडल को सीधे निर्णय लेना था। नंबर थर्ड, उत्तर पश्चिम प्रांत में और असम के सिलहट जिले के लोगों की भी राय जानने के लिए फैसला एक जनमत संग्रह द्वारा किया जाना था। नंबर फोर, रियासतों को भारत या पाकिस्तान में मिलने की पूर्ण स्वतंत्रता होगी। नंबर फिफ्थ, पंजाब के लिए संविधान निर्माण हेतु एक पृथक संविधान सभा का गठन किया जाएगा। और नंबर सेवन, भारत और पाकिस्तान को सत्ता हस्तांतरण के लिए 15 अगस्त 1947 का दिन नियत किया गया। दोस्तों, लॉर्ड माउंटबेटन मुस्लिम लीग और कांग्रेस की मांगों को पूरा करना चाहते थे और साथ ही साथ अधिकतम संभव एकता को बनाए रखना चाहते थे। इस प्रकार माउंटबेटन के फॉर्मूले ने एक अलग देश और अधिकतम संभव एकता पर कांग्रेस की स्थिति को देखते हुए मुस्लिम लीग की मांग को पूरा किया। तो दोस्तों, हम आशा करते हैं कि इन तथ्यों के आधार पर अब आप समझ गए होंगे कि भारत से ठीक एक दिन पहले पाकिस्तान अपना स्वतंत्रता दिवस क्यों मनाता है, इसके पीछे मुख्य कारण क्या था।